जय माता की दोस्तों, चैत्र मास में शीतला अष्टमी का त्यौहार मनाया जाता है। शीतला अष्टमी का त्यौहार उत्तर भारत में बहुत प्रसिद्ध है। इस त्यौहार को मनाने से बहुत सारी बीमारियों से भी बचा जा सकता है। तो शीतला अष्टमी का त्यौहार इस बार कब पड़ रहा है, पूजा का शुभ मुहूर्त, पूजाकैसेकरें और पूजा में कौन सी चीज़ों का भोग माता को लगाएं, इस दिन क्या काम वर्जित बताए गए हैं, सारी जानकारी आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मित्रों। शीतला अष्टमी का त्यौहार कई जगह पर होली से पड़ने वाले सोमवार और गुरुवार को मनाया जाता है और कई जगह पर होली से आठ दिन के बाद पड़ने वाले सप्तमी और अष्टमी को यह त्यौहार मनाया जाता है। वर्ष 2022 में शीतला सप्तमी 24 मार्च 2022 दिन वीरवार को पड़ रही है। वहीं पर शीतला अष्टमी 25 मार्च 2022 दिन शुक्रवार को है। शीतला अष्टमी पर को बासुड़े भी बोला जाता है। पूजा का शुभ मुहूर्त 25 मार्च 2022 को सुबह पाँच बजकर अड़तालीस मिनट से शाम छः बजकर तीन मिनट तक रहेगा। पूरा दिन आप किसी भी समय पूजा कर सकते हैं। तो आज हम आपको बताएंगे शीतला अष्टमी की पूजाकैसेकरें। मित्रों, शीतला अष्टमी का त्यौहार पर बासी भोजन बनाया जाता है, यानी रात को रसोई बनाई जाती है और सुबह माँ को वही भोग अर्पित किया जाता है। पूरा दिन उसी भोग को खाया जाता है। इस दिन गर्म भोजन नहीं करना चाहिए। इसके पीछे एक साइंटिफिक रीज़न भी है कि इस दिन से बासी खाना नहीं खाया जाता। मित्रों, शीतला अष्टमी का त्यौहार मनाया जाता है खसरा, फोड़े, फुंसी, चेचक से बचने के लिए, नेत्र रोगों से बचने के लिए। जैसा कि चित्र में भी नजर आता है, माँ के चारों हाथों में एक में झाड़ू, एक में सूप, एक में शीतल पानी से भरा हुआ कलश और एक में नीम के पत्ते हैं। यह सभी चीज़ें चेचक में, खसरे में काम आती हैं, जिसमें कि नीम से झाड़ा दिया जाता है और इसमें झाड़ू और सूप का प्रयोग जिसको चेचक होता है उस उस घर में नहीं किया जाता और बीमार व्यक्ति के सिरहाने शीतल जल का कलश रखा जाता है। तो मित्रों, बच्चों को फोड़े, फुंसी, खसरे, चेचक और नेत्र के रोगों से बचाने के लिए इस त्यौहार को जरूर मनाया जाता है।
इस दिन मिट्टी के कलश कुंडे आते हैं जो छोटे छोटे, उन कुंडों को भरा जाता है। ये कुंडे कुम्हार के यहाँ से लाए जाते हैं। अपने घर परिवार की परंपरा के अनुसार ये कुंडे आप नौ, ग्यारह, सात जैसी भी परंपरा है उस अनुसार ले लेते हैं। इस दिन गुड़ से बने मीठे चावल बनाए जाते हैं, गुड़ के पूड़े बनाए जाते हैं, गुड़ के गुलगुले, दही बनाया जाता है, छाछ बनाया जाता है। सारा भोजन रात को ही बना लिया जाता है। उसके बाद रसोई साफ कर दी जाती है और गैस को भी गीले कपड़े से ढक दिया जाता है। उसके बाद गैस नहीं जलाई जाती। सुबह ये सारा सामान सभी बच्चों का और घर के सभी सदस्यों का हाथ लगवा कर पूजा स्थल पर लेके जाया जाता है। इस दिन माता को ठंडे दीपक का ही जलाया जाता है, जिसमें मिट्टी का दीपक लेकर जाया जाता है। उस दीपक को जलाया नहीं जाता, ठंडा दीपक ही माँ को चढ़ाया जाता है। माँ को सिंदूर का नहीं बल्कि चने की दाल और हल्दी से तिलक किया जाता है और यह सारा सामान चढ़ाया जाता है। माँ को हल्दी चढ़ाई जाती है, माँ को द्रव के रूप में दक्षिणा चढ़ाई जाती है, शीतल जल माँ को अर्पित किया जाता है और थोड़ा सा जल कलश में वापस घर लेकर आते हैं और घर के मेन गेट के दोनों तरफ थोड़ा थोड़ा जल डालते हैं और जो जल बचता है वो सभी बच्चे, पुरुष, स्त्रियाँ थोड़ा थोड़ा अपने हाथ में लेकर अपनी आंखों पर लगाते हैं, जिससे नेत्र रोग ना नहीं होते और नेत्र से संबंधित सभी परेशानियां दूर हो जाती हैं। मित्रों, शीतला माता का त्यौहार बड़ी संख्या में मनाया जाता है। आज भी बहुत सारे घरों में शीतला अष्टमी का त्यौहार मनाया जाता है। घर में बीमारियों से बचने के लिए, सुख समृद्धि के लिए शीतला अष्टमी का त्यौहार अवश्य ही मनाना चाहिए। इस दिन शीतला अष्टमी पर माँ की कथा भी जरूर सुननी चाहिए।
शीतला अष्टमी की व्रत कथा भी डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर जाकर आप शीतला अष्टमी की कथा ज़रूर सुने मित्रों। उसके बाद अब हम बताते हैं आपको इस दिन क्या काम नहीं करने चाहिए। मित्रों, इस दिन स्त्रियों को घर में सिर सहित नहीं नहाना चाहिए। साथ ही इस दिन गर्म जल से नहीं नहाना चाहिए। इस दिन ठंडे पानी से ही सभी को नहाना चाहिए। बच्चों को तो ना भी नहलाएं तब भी कोई बात नहीं, क्योंकि बच्चों को इस दिन नहीं नहलाया जाता। बच्चों के इस दिन हाथ मुंह धो सकते हैं आप। उसके बाद इस दिन मित्रों गैस ना जलाएं। कुछ सभी कुछ भोजन सुबह से लेके शाम तक जो आपने माता को भोग लगाया है बासी खाने का, वही खाना पूरा दिन भर खाया जाता है। गैस इस दिन ना ही चलाएं तो ही अच्छा है। तीसरा काम इस दिन मित्रों सुई धागा मशीन का काम नहीं किया जाता।
सुई को इस दिन नहीं चलाना चाहिए, चाहे कितना भी ज़रूरी हो, लेकिन इस दिन आप सुई धागे मशीन का काम ना करें तो ही अच्छा है। कहीं इस दिन गणगौर की भी शुरुआत हो जाती है। यदि गणगौर माता के और ईसर जी के लिए वस्त्र सिलने हैं, उनकी पोशाक बनानी है, वो तो आप बना सकते हैं, लेकिन और कोई अन्य सिलाई का काम इस दिन ना करें तो ही अच्छा है मित्रों। तो इस प्रकार मित्रों पूरा दिन माता का नाम का स्मरण करना है, किसी को अपशब्द नहीं कहने, किसी से लड़ाई झगड़ा ना करें, ना ही किसी की बुराई भलाई करें। इन सब बातों से भी हमें इस दिन बचना चाहिए। तो इस दिन मित्रों हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, पूजा कैसी करनी चाहिए, ये सब जानकारी आज हमने आपके साथ शेयर की है। अगर आपको शीतला माता की यह सारी जानकारी अच्छी लगी है तो ऐसी ही और जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कमेंट बॉक्स में जय शीतला माता अवश्य ही लिखें। जय माता की दोस्तों।